दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ एक छत है, छत के ऊपर ये आपको रेड कलर का ये पेंटिंग दिखाई दे रहा है। तो ये दोस्तों छत पे ये पेंटिंग क्यों किया जा रहा है? जैसा कि हमने बहुत जगह छत पे देखा है कि वो तो बिल्कुल छत ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा उस पर ब्रिक बैट कोबा यानी कि जो ईंट का Waterproofing होता है वो कर दिया जाता है, या फिर बहुत जगह जो केमिकल होता है डॉक्टर फिक्सिट का या फिर एशियन पेंट वगैरह का, वो सिर्फ लगा के छोड़ दिया जाता है। लेकिन दोस्तों इस छत पे आप देख रहे हैं कि यहाँ पे कलर किया जा रहा है, यहाँ पे रेड कलर ये किया जा रहा है। तो दोस्तों ये इसलिए ऐसा किया जा रहा है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि छत से आप देख रहे हैं यहाँ पे पानी टपक रहा है। वहाँ पूरे घर में पानी टपकने से, सीलन आने से आप देख सकते हैं कि अंदर का सरिया तक में जंग लग गया है, पपड़ी बन के प्लास्टर और पेंट जो है निकल गया है। वहाँ अगर आप फॉल सीलिंग कराते हैं, अगर छत में आपके मॉइस्चर आता है तो महंगा से महंगा हमारा फॉल सीलिंग भी ख़राब हो जाता है, घर की सारी सुंदरता ख़राब हो जाती है। एक जगह से अगर पानी आपके छत में कहीं से घुस रहा है तो धीरे धीरे जितने भी हमारा सरिया होता है छत में, कॉलम में, बीम में, सबको एक कैंसर की तरह होता है, वो सबको ख़राब कर देता है, जंग लग जाता है, मकान कमज़ोर हो जाता है। तो मैं इसी चीज़ का यहाँ पे वीडियो आपको दिखाऊंगा कि आप बिल्कुल आसान तरीके से कम पैसे में और बिल्कुल सुंदर तरीके से, जैसे आपने देखा रेड कलर का, ब्लू कलर का, वाइट कलर का पेंटिंग करा के आप छत का Waterproofing करा सकते हैं। अब जैसा ये देखिए, बहुत ही पुराना घर है ये, बहुत पुराना, लगभग 40-50 साल पुराना। इस पर अब पानी टपक रहा था, पुराना हो गया था, इस पर Waterproofing करना था। तो सबसे पहले हमने क्या किया कि ये छत को अच्छे से आपको क्लीनिंग करना है, सफाई करना है। आप देख सकते हैं कि इस पे घुटाई भी बहुत पहले का हुआ है, पपड़ी बन के जो सीमेंट स्लरी यानी कि जो घोट हुआ है वो उधर रहा है, आप देख सकते हैं वो निकल रहा है वहाँ से। वहाँ पे वायर ब्रश से उसको अच्छे से सफाई किया जा रहा है, जितना भी उसमें रेता भरा हुआ है, गंदगी भरी हुई है, सबको अच्छे से आपको धूल मिट्टी को सफाई कर लेनी है। फिर उसके बाद आपको वहाँ पे झाड़ू से उसके पूरा जितना ऊपर का डस्ट है यानी कि धूल धूल आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, एकदम क्लीन कर लेना है। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि एकदम उसको क्लीन किया जा रहा है, जितना भी गड्ढे उड्ढे हैं, पपड़ी है, सब कुछ छुड़ा के वायर ब्रश से, जो ता, तार वाली आपको ब्रश मिलती है जिससे ईंट हम सफाई करते हैं, आपको क्लीन करके फिर उसको पानी से अच्छे से एकदम तेज़ प्रेशर से पूरा जितना धूल मिट्टी है, बालू का रेता का कण है या जो भी है, सब आपको निकाल लेनी है, कुछ नहीं वहाँ पे छोड़नी है। अगर आप वहाँ पे रेता वगैरह छोड़ते हैं, बालू छोड़ते हैं, अगर आप उस पर पेंट लगाते हैं या waterproof का कोटिंग करते हैं तो फिर क्या होगा कि ऊपर ऊपर आपका Waterproofing लग जाएगा, लेकिन कुछ दिनों बाद वहाँ से अगर वो निकलेगा तो फिर वहाँ पे जगह बन जाएगा, तो फिर वहाँ से आपका पानी वहाँ पे अंदर जाने की समस्या रह सकती है। अब दोस्तों कुछ नहीं करना है आपको, सिंपल सा ये आप देख रहे हैं एशियन पेंट का ये स्मार्ट केयर डैम प्रूफ एक आपको पेंट आता है, जो कि हम छत के लिए सीलन जहाँ पे है वहाँ पे या फिर दीवार पे लगाते हैं। तो ये छत पे हमें यहाँ Waterproofing कोटिंग करना था। देखिए अब सब कुछ सफाई करने के बाद यहाँ पे ये छत पे वही पेंट आपको ब्रश से या फिर रोलर से एकदम अच्छे से लगाना है, दो कोट में। पहला कोट आपको सीधे हाथ से लगा देना है, सीधा सीधा ब्रश खींचना है, पूरा सूखने देना है उसको दो तीन घंटे, चार घंटे या एक दिन छोड़ दे आप। फिर दूसरा कोट आपको एक दिन के बाद या पाँच घंटे, चार घंटे के बाद आप उल्टे हाथों से उसको लगा लगा दें उस पर पूरा अच्छे से दो कोट में आपको लगाना है। आप देख सकते हैं कि जितनी दीवार है यहाँ पे, जितना छत है, सब जगह यहाँ पे ये सफ़ेद वाली जो पेंट है एशियन की डैम्प प्रूफ पेंट, ये यहाँ पे लगाया जा रहा है। ये एक कोटिंग हो गया। इसमें दोस्तों होता क्या है कि ये एक प्लास्टिक का फॉर्म बन जाता है, वाटर बैरियर कोटिंग हो जाता है, यानी कि पानी ये अंदर घुसने नहीं देता है। और यहाँ से ये पानी जो है आसानी से जा पा, जहाँ आप स्लोप दिए होंगे, छत में ढलान दिए होंगे, धीरे धीरे पानी वहाँ चला जाएगा, तो छत पे आपका पानी जमने का भी समस्या नहीं होता है, वो आसानी से वहाँ से निकल जाता है। तो इस तरह आपके घर में रूम रूम में, कमरों में कहीं से भी पानी नहीं टपकता है। तो ये आप देख सकते हैं एशियन पेंट का यहाँ पे रेड कलर का, सफ़ेद कलर का ये डैम प्रूफ कोटिंग यहाँ पे दो कोट में किया जा रहा है।
दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो ये डैम प्रूफ स्मार्ट केयर का जो बाल्टी है ये 20 लीटर का आपको मार्केट में 6000 से पैंसठ सौ रुपये में मिल जाता है।
वहीं इसकी जो आप पाँच लीटर की भी बाल्टी आती है, दस किलो की भी बाल्टी, दस लीटर की भी बाल्टी आती है, तो आपको जितना ज़रूरत है उस हिसाब से आप अपना इसको मार्केट से ख़रीद सकते हैं। अपने छत पे या सीढ़ी रूम के ऊपर जहाँ पे आपको टंकी रखना है या जहाँ पे भी आपको ज़रूरत है दीवार पे इसका कोटिंग करा सकते हैं, इसका पेंटिंग करा सकते हैं। पेंटिंग का, सफाई का ये चार्ज आप अपने पेंटर से पूछ लें। तो अगर सब कुछ मिला के देखा जाए तो जो एक पेंटर होता है, पेंटर यहाँ पे
साठ से पैंसठ रुपये स्क्वायर फीट में वो आपका पूरे छत का क्लीनिंग, सफाई करते हैं, पानी मारते हैं, सब कुछ करने के बाद दो कोट में waterproof paint ये चढ़ाते हैं।
तो आप ऐसे अपने करा सकते हैं और ये सीलन की समस्या से बच सकते हैं। दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बता दिया, ये आपको मैं बाल्टी भी दिखाया, यही बाल्टी आपको लेनी है। अगर आप नहीं ले पाते हैं डायरेक्ट, अगर कोई अच्छा एक्सपीरियंस आपको पेंटर पकड़ना है जो पहले काम कराया हो, उनसे जानकारी ले ले, बात कर ले और फिर उनको कराएं आप अपने मार्केट के हिसाब से।
साठ से पैंसठ रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से ये आपको Waterproofing करा देंगे तो फिर घर आपका काफ़ी लंबा चलेगा और कहीं से भी सीलन की समस्या नहीं आएगी।
दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।